बिहार की सियासत से एक बड़ी खबर आ रही है और कह सकते हैं कि बीजेपी के लिए बुरी खबर है, क्योंकि बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष JPNadda पर केस दर्ज हुआ है, वो भी देशद्रोह को लेकर। बता दें कि एक सौ तिरपन बी आईपीसी की धारा के जरिए जो है मुजफ्फरपुर कोर्ट में उन पर केस दर्ज हुआ है। वही एक सौ तिरपन बी जिसके जरिए कभी जेएनयू के शरजील इमाम पर केस दर्ज किया गया था और इस वक्त वो जेल में बंद हैं क्योंकि उन्होंने असम को भारत से अलग करने की बात कही थी। अब वही आईपीसी धारा एक सौ तिरपन बी के तहत बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष JPNadda पर केस दर्ज हो गया है। और सबसे दिलचस्प बात यह है कि ये केस दर्ज किया है बीजेपी की एक नेता कह लीजिए कार्यकर्ता आचार्य चंद्रकिशोर पराशर, जो बीजेपी के कार्यकर्ता हैं, लेकिन उन्होंने आहत होकर यह केस दर्ज किया है। अब आपको मसला बताते हैं। 22 अगस्त को उनासी वर्ष की आयु में यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह का निधन हो गया था, जिसके बाद उनकी अंतिम इच्छा थी कि उन्हें तिरंगे के साथ साथ बीजेपी के झंडे में लपेटा जाए। और उस वक्त ये मामला काफी सुर्खियों में छाया हुआ था क्योंकि राजकीय सम्मान के तौर पे कल्याण सिंह को तिरंगे से लपेटा गया था और उसके ऊपर बीजेपी पार्टी का जो झंडा है वो रख दिया गया, जिसके बाद सियासी जो हलचल मच गया था। तमाम विपक्षी पार्टियां ये कह रही थी कि देखिए कैसे बीजेपी के लिए देश से बड़ा उनकी पार्टी है और अब कहीं ना कहीं तिरंगा से बड़ा बीजेपी का झंडा हो गया है। इसके बाद ये भी कहा जा रहा था कि JPNadda पर या बीजेपी के नेताओं पर केस दर्ज होना चाहिए तिरंगा के अपमान को लेकर, और इसके लिए बाकायदा अगर ये दोष साबित हो जाता है तो दोषियों को तीन वर्ष की सजा के साथ साथ जुर्माना का प्रावधान है या फिर दोनों कुछ हो सकता है। क्या कहता है जो भारतीय झंडा संहिता दो हज़ार दो है, उसका तीसरा भाग कहता है कि कोई भी झंडा तिरंगे से ऊपर नहीं लग सकता है। लेकिन एक पक्ष ये भी कहता है कि ये भले ही कहा गया है कि कोई भी झंडा या फूल अगरबत्ती माला तिरंगे झंडे से ऊपर नहीं फहरा फहराया जा सकता है, लेकिन ये स्पष्ट नहीं है कि तिरंगे के ऊपर रखा जा सकता है या नहीं। लेकिन दूसरा पक्ष ये भी कहता है कि उसके उसके कहने का मतलब यही है कि तिरंगे से ऊपर कुछ भी नहीं हो सकता है, लेकिन बीजेपी ने तिरंगे का अपमान किया जो दूसरों से देशभक्ति का सर्टिफिकेट मांगती है। अगर कोई राष्ट्र गाना नहीं, गान नहीं गाए या फिर कोई खड़ा ना हो तो बीजेपी दूसरों को देशद्रोही कहती है, लेकिन खुद बीजेपी के झंडे को तिरंगे से ऊपर लगा दिया गया। और ये मामला इसलिए गहरा सकता है कि खुद बीजेपी नेता कार्यकर्ता आचार्य चंद्रकिशोर पराशर ने बकायदा JPNadda पर केस दर्ज कर दिया है। उन्होंने कहा कि तिरंगे से ऊपर बीजेपी के झंडे को रखा गया, मैं भी बीजेपी का कार्यकर्ता हूं, नेता हूं, लेकिन तिरंगे का अपमान मैं नहीं सह सकता, काफी आहत हो गया था, इसलिए मैंने केस दर्ज किया है और इसके लिए JPNadda को दंडित किया जाना चाहिए। हालांकि क्या कुछ होगा ये कानूनी पेच का मसला है, लेकिन जो नियम कहता है उसके अनुसार अगर आप देखें तो भारतीय झंडा संहिता के अनुसार दो हज़ार जो दो है उसके तीन भाग के अनुसार आप तिरंगे से ऊपर कुछ भी नहीं रख सकते। लेकिन दूसरा पक्ष ये भी कहता है ये झंडा फहराने फहराए जाने दौरान की बात है कि आप तिरंगा से ऊपर कुछ नहीं रख सकते। दूसरा पक्ष ये भी रखा जा रहा है कि ये स्पष्ट नहीं है कि तिरंगे के ऊपर कुछ रखा जाना चाहिए या नहीं। अब क्या कुछ होगा, आ, जैसे ही कोई नया अपडेट आएगा हम उससे आपको इतलाह करेंगे। आपको बता दें कि इसको लेकर सुनवाई भी होने वाली है, फिर सुनवाई में क्या कुछ होगा उसको लेकर हम जो तमाम अपडेट होंगे उससे आपका जिक्र, आपसे जिक्र करेंगे। आप देखते रहे Janta Junction. बहुत बहुत धन्यवाद।